PT का जो exam pattern रहेगा वो क्या रहेगा ठीक है UPSC PT का जो exam होगा वो एक objective type paper है ठीक है objective type paper है और यह offline mode में exam होगा offline mode में exam होगा और इसमें आप देख रहे है UPSC PT exam में 100 marks का paper होगा और 100 questions होगे मतलब हर question का आपका एक number होगा हर question में आपका एक number होगा अब आपके मन में सवाल आ रहोगा सर क्या negative marking भी होगी इसमें देख लेते हैं बिल्कुल सही question के लिए आपको यहाँ पर देख रहे हैं सही question के लिए आपको एक mark मिलेगा और गलत सवाल होने पर और आपका 0.25 marks cut कर लिया जाएगा डिटक कर दिया जाएगा बिल्कुल जैसा आपको यहाँ पढ़ाया जाएगा सब कुछ A to Z चीज़े आपको यहाँ पर पढ़ाई जाएंगी ठीक है elementary mathematics logical ability analysis of statistics and graphs general knowledge and science and Hindi तो मतलब यह सारे subject UPSS C PT के exam में आपके रहने वाले हैं